हेलो फ्रेंड्स, IBS कोचिंग सेंटर बढ़ंडा मानसा दे यूट्यूब चैनल दे तोड़ा सारे दा स्वागत है अज जैसी लेके आए हैं जी बाल मनोव गयान जानी चाइल्ड साइकोलोजी दा पहला लेक्चर पिछली वीडियो मेंगना इसी कुछ दिन पहला हो दे विच मैं चाइल्ड साइकोलोजी दा सारा स्लेस डिसक्स किता सी पीटेट दे विच दे सीटेट दे विच आप आपनों पते है कि चाइल्ड साइकोलोजी के मेन रोल प्ले कर दिये सब तो मेन सब्यक्ट है सब तो मैंतर पुर्ण सब्यक्ट है गए सो एज दे स्लेबस डिसकस हो गया सी आज जैसे शुरू कर रहे हैं जी पहली कलास चाइल्ड साइकोलोजी दे स्लेबस दी बाल मनों वे ग्यान दे स्लेबस दी है पहली कलास है गी है तुसी आधा कापी पैन कोल रखो जी जड़े इंपोर्टेंट पॉइंट है नालना तुसी नोट कर सकते हो ये जड़ी लाइन है कि ये पहला चैप्टर से लिखे होया इंट्रोडक्शन टू चाइल्ड सैकोलोजी ये वाली लाइन स्लेबस से विच मैंशन नहीं है ना पीटेट दे स्लेबस विच पर ये दे विच्चो एक्क्या दो कोशिण हर साल आए होई है सरे प्राणे कोश्छं प्राणे कोश्ण प्राणे कोशना तो बनाए हूए यह सारी वीडियो बनाई गई है यह सारा लेक्चर त्यार किता गया है आपका शुरू कर देएं जी Introduction to Child Psychology दा पहली कलास सब तो बिला देखो जी Introduction to Child Psychology बाल मनोवग्यान दी जान पच्छान जब पंजापी चिकल करिए तुसी देख रहे हो कि Left side ते English दे विचे है ते Right side दे पंजापी दे विचे है So जड़े बच्चे दे मीडियम English है जड़े बच्चे दे मीडियम पंजापी है दोना लई है वीडियो वदी अकाम दो होगी दोनों तरिक्के न तुझ समझ साग देऊ सब तो बेली गले Definition and History about Psychology कि जड़े बच्चे दा मनोवग्यान है ओधी हिस्ट्री ओधा इतियास ते ओधी परिपाशा की है गी है सब तो बेला पगल करांगे Definition दी Psychology is a scientific study of human behavior and relationships एसा की मतलब है जी मनोवग्यान मनुख्य व्यार अते ओने सबंदादा विज्यानिक अध्यन है ए है की Definition Psychology तुसी नोट कर सकते हो ओसा बाद है जी Psychology word is first used or coined by German philosopher Rudolf Gockel मतलब मनोवग्यान शबद सब तो पहला वर्तो जर्मन philosopher Rudolf Gockel द्वारा किती गई की सब तो पहला Psychology शब्दनों दुनिया दे विच इस्तमाल की ने किता जी Rudolf Gockel ने एवला point एवला question पेपर दे विच बार बार आया हुए Rudolf Gockel दे पारे तुसी ये नोट कर सकते हो एस्तो बाद Psychology शब्द की में बनेया हुए Psychology word is made up of two words Psyche plus logos Both are Greek, Latin and Yunani words मतलब जड़ा Psychology शब्द है और दो शब्दा तो बनेया हुए Psyche plus logo Psyche दा मतलब हुँद है जी Soul, आत्मा ते logo दा मतलब हुँद है Study या विज्ञान या Science एवी पेपर दे विच आया हुए है कि जड़े दोनों शब्द है केड़ी पाशा तो लिते गए एवी दोनों जड़े शब्द है लतिनी, ग्रीक, युनानी या लेटिन भाशा आपा कह सकने है किसे भी रूप दे वीचे कोशन आ सकता है यह उनों से नोट कर सकते है उस्वबाद इट मीन्स स्टड़ी और साइन्स ओफ सोल मतलब एदा मतलब की बनेया जी शब्द ना मतलब बनेया स्टड़ी या साइन्स ओफ सोल मतलब एज़ार्थ है आत्मा या विज्ञान दा अध्यन ठीक है इस सो बाद है कि यह कुछ डेफिनेशन है मेन मेन साइकोलोजिस्ट ने वडियां स्टियान दितिया हुए जिनना दे नाम ते कोशन आया है सब तो पहलत है डक्टर राधा कृष्ण इंदा ने किया जी मोटीव ओफ एड्यूकेशन इस तो रिमूव पिटफोल्स एन तो डिस्कवर ट्यूनेस सिख्या दी प्रेरना है मुश्किलान दूर करना ते सचाई दी खोज करना डक्टर राधा कृष्ण जी ने किया जी एस सुबाद महात्मा गंदी इंदा ने किया जी मीनिंग ओफ एड्यूकेशन इस तो ब्रिंग बेस्ट फ्रोम चाइल्ट सिख्या दा अर्थ है बच्चे दे विच्चो सर्वोत्तम बार लेऊना या बेस्ट बार लेके आना एस सुबाद जोन बी वेट्सन वेट्सन जी ने किया साइकोलोजी मीन्स प्योर साइंस इंदा ने किया जी मनो विग्यान दा रथ है शुद्विग्यान इनने मनो विग्याननों शुद्विग्यान किया है एस सुबाद कलार्क कलार्क केंदे है लर्निंग is a ग्रुप ऑफ ऐक्टिविटीज विच मेक्स ए चेंज इन बिहेवियर ओफ लर्नर मतलब learning गतिविदिया देक समूव है जो सिख्यार्थी दे विहार विच तबदिल ली लेंदा है learner नुइनन ने सिख्यार्थी क्या है learner दा मतलब होंदे सिख्यार्थी जड़ा सिख्या ले रहे हैं जड़ा सिखरे है उस बाद bloom bloom दी थियोरी बहुत वरी आई है bloom दी ये definition दे question बहुत वर आया है bloom ने किया है education is three dimensional process मतलब सिख्या एक तिन आयाम मी पर की रहा है ये note down कर सकते हूँ उस बाद ये वाली चीज बहुत वर आई है purpose of education purpose of education is overall development of child सिख्या दा उदेश बच्चे दा सारो पक्खिया संपूरन विकास है overall development of child ठीक है इस बाद आप अगे देख देएं जी अगे है stages of psychology psychology दिया केड़े केड़ी stages है गिया मनों विज्ञान दे केड़े केड़े पड़ा है गिया किमी किमी psychology history दे विच अगे वदी है एक की करके step by step पे चार stages है जी पहली stage है गिया study of soul एस stages से question आंदे है कि एवली stage केड़े scientist ने केड़े psychologist ने दिती है जीड़ी पहली stage है गिया study of soul मतलब आत्मा दा अध्यान या रूधा अध्यान ठीक है एवली stage है ए दिती है soul मिश्टाब दीदे विच plateau ते अरिस्टू ने दिती है स्टेज प्लेटो एंड अरिस्टू नोट डाउन कर सकते हो ओस्वाद है second stage study of mind मन दा अध्यान एवल स्टेज स्टार मिश्टाब दीदे विच स्टार मिश्टाब दीदे विच स्टार मिश्टाब दीदे विच पैपॉलोजी ने दित्ती सेगी कि अपना जड़े चेतन मन है गया consciousness है गया ओधी study की ने क्या सी psychology नो एक क्या सीगा जी विल्लियम वंट दे विल्लियम जेम्स ने उन्नीव श्टाब दीदे विच विल्लियम वंट दा नाम काफी बार आउगा जी psychology subject देविच विल्लियम वंट ने study of consciousness क्या सीगा psychology नो study of consciousness मितलब चेतना दी चेतना दा अध्यम ठीक है ओस सुबाद इंदनन इक चीज होर कही सीगी अपने समने है इंदनने माइंड नो या चेतना नो तिननी से रिवाड़ किता सीगा कि अपने इड़ा conscious mind है चेतन मन है गया 10% होंदे subconscious mind अब चेतन मन होंदे 60% active उस सुबाद unconscious mind होंदे 30-40% active अचेतन मन 30-40% होंदे यह चीजी note-down करन वाली है यह सुबाद वुंट ते जड़े होर कोशन आया होय है विलियम वुंट ते वुलियम वुंट ने वुंट established first psychological laboratory in 1979 in Germany's Leipzig University यह बहुत वारी कोशन आया होय है यह स्लाइन दे वजो तिन्न कोशन आया होय है विलियम वुंट ने दुनिया दी पहली मनोविग्यानिक लैब बनाई सी जी जर्मनी दी Leipzig University दे विच युनिवस्टी दे नाम तो भी कोशन आया होय है पहली मनोविग्यानिक लैब की ने बनाई केड़े साल चे बनाई यह ते भी कोशन आया होय है तिन कोशन आया होय है तुसी यह नूट कर सकते इंपोटेंट पॉइंट है उससो बाद इक केस से होर कोशन आया होय है इससे थी consciousness वाली stage थी वाली stage थी the stage of consciousness was criticized by William MacDougall in his book Outline Psychology मतलब जी की चेतना दा जड़ा यह पड़ाव है यह ती अलोचना किती सी की William MacDougall ने अपनी कताब दे विच कताब दा नाम आया होय है Outline Psychology यह जी अलोचना किती की सी की यह stage जी की ने किती सी की William MacDougall ने किती सी विहार्द अध्यन की ने क्या सीगा जी कि psychology विहार्द अध्यन है गया यह क्या सीगा Watson ने Watson बहुत वरी होगा psychology दे विच काफी कम कितने न चाइल्ट psychology थे शुरुवात अज तो होगी Watson नाम दी coined by Watson मतलब यह वल स्टेज Watson ने जिती सी गी 20th ते 21st century दे विच विम्मी ते 21 सदी विच Watson दुआरा एह स्टेज पड़ाव दित्ता गया सीगा एक Watson ते होर कोशन आया हुए basic दे विचो Watson was against the term psychological awareness is the part of science Watson ने क्या सीगा OSC दे विरुद सीगा कि मनो विज्यानिक जाग रुकता विज्यान दा हिस्ता है Watson केंदा सीगा मनो विज्यानिक जाग रुकता है साइंस लग है मनो विज्यानिक जाग रुकता अलग चीज है educational psychological is related to behavior of learner विद्यक मनो विज्यान सिखलाई विहार नाल समंदित है कि प्राइदे नाल psychology है गी है बच्चे दे विहार ना जुड़ी होई है यह सारी गल्ला से किया introduction to child psychology जड़ा पहला चैप्टर बंदा है कि बच्चे दा मनो विज्यान है वोदी जान पचान introduction दे विच इन ने point बंदे इस सारे question आये होई है पिछली slide दे विच देख सकते हूं सारे note कर सकते हूं इस सारे questions वीडियो है कि question दो बनाई गई है मैं बार बर कह रहे हैं इह कुसे book दे विच आनो नहीं मिलोगी इंपोर्टेंट questions है गई है इस सोबाद आसी next वीडियो बना हमागे जी child growth and development दी पहली वीडियो जी अच्छी लगी चंगी लगी ता तुसी साथे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हूं ते bell icon जुरूर प्रेस करो ताकि अगली वीडियो जी आनो नोडिफिकेशन आ सके इसे सेम तरीके दे कर सकते हूं जैसे उनों वीडियो वदिया लगी ता वीडियो नों लाइक जुरूर करे हूं थैंक यू